ये उनका हरि द्वेष दिखाता है। भगवान Vishnu के प्रति, भगवान कृष्ण के प्रति, राधा रानी के प्रति, वैष्णव समाज के प्रति इनका जो द्वेष है ये नजर आता है। जय श्रीमन नारायण। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें और बिना अंत तक देखे पूरे बात को ना सुनकर प्लीज़ कोई भी अपना ओपिनियन मत दे। और अगर कोई द्वेषी देख रहा है तो वो कर सकते हैं कुछ भी अपना मन चाहा। जिनको इशू के बारे में पता भी नहीं है उनको भी मैं बता देता हूँ। तो अभी क्या है, यूट्यूब में, फेसबुक में या फिर इंस्टाग्राम और टेलीग्राम ऐसे सोशल मीडिया में कुछ ऐसे अकाउंट्स आ गए हैं। जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ये एक चैनल है। ये एक चैनल बहुत ही छोटा चैनल है, इसका कोई अस्तित्व वैसे तो नहीं है, सब्सक्राइबर बेसिस से मैं कह रहा हूँ, लेकिन ऐसे ही मैं इस चैनल के जैसे बहुत सारे ऐसे चैनल्स आ गए हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स आ गए हैं। ये जो ग्रुप्स आए हैं ये क्या कर रहे हैं कि ये आप बोल सकते हैं ये अपेरेंटली सनातन धर्म को तोड़ने का काम कर रहे हैं। आप शुरू से शुरू करते हैं, वीडियो लंबा हो सकता है, आराम से देखिए और समझने का प्रयास कीजिए। टाइमलाइन में पीछे चले तो इस्कॉन जैसे संस्था जो है उनके द्वारा जो यंग प्रीचर्स है वहाँ से बहुत सारा शिव द्वेष और ऐसा हमें देखने को मिलता है। हमें ये यूट्यूब में देखने को मिलता है, शायद ऑफलाइन भी देखने को मिलता है। और उनके भीतर एक इनर नेचर है सुप्रीमेसी को लेकर। उस इनर नेचर सुप्रीमेसी के चलते वो सनातन धर्म के जो एक जो बेसिक नेचर है कि आप देखिएगा बहुत अच्छे से कि अगर हमारे पास सनातन धर्म का कोई नॉलेज नहीं है, कोई ज्ञान नहीं है, हमने कोई शास्त्र नहीं पढ़े, लेकिन एज अ हिंदू ना शायद आपको पता ही होगा आपके आसपास से कि भगवान शिव और भगवान विष्णु सेम है, उनके मध्य में कोई सुप्रीमेसी वाला चीज़ नहीं है। और एक ऐसा नेचर भी आपके भीतर ज़रूर होगा कि सारे भगवान जो जिसके भक्ति कर रहा है उसकी उसी मार्ग में चलकर वो मोक्ष को प्राप्त हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट ऑफ व्यू तो आप जानते ही होंगे। ये बहुत ही मतलब मुझे लगता है कि ये एज अ हिंदू हमारे भीतर एक स्वभाव ही ऐसा होता है और ये ईश्वर द्वारा कृपा से हम पाते हैं, जो भी है। तो लेकिन जो ऐसे संस्था होते हैं, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, ये सुप्रीमेसी में बहुत ज़्यादा खेलते हैं। और क्या होता है कि ठीक है, एक बेसिक स्वभाव तो ऐसा है हमारा, नेचर हमारा ऐसा है, लेकिन जब कोई शास्त्र को उठाकर, शास्त्र को लेकर कोई बताता है तो हम उससे और भी ज़्यादा रिलाई करते हैं, उसका एक अथॉरिटी बन जाता है कि हाँ ये शास्त्र से बोल रहा है तो ये ठीक बोल रहा होगा। सो क्या होता है कि वो जब सुप्रीमेसी की बात कर रहे हैं तो वो बताते हैं कि भगवान कृष्ण ही सुप्रीम है और कोई सुप्रीम नहीं है। इस समय क्या होता है कि बहुत सारे ऑपोजिट थिंकिंग वाले लोग भी हैं ऑब्वियसली। यहाँ पर बहुत सारे सेक्ट्स हैं, वैष्णविज्म हो गए, शाक्तास हो गए, शैविज्म हो गए। तो ऐसा भी नहीं है कि भगवान श्री कृष्ण को कोई सुप्रीम मानता है, ऐसा भी हो सकता है राम जी को कोई सुप्रीम माने, हो सकता है कोई देवी माँ को सुप्रीम माने, तो इसमें गलत तो कुछ नहीं है। लेकिन कुछ ऑर्गेनाइजेशन वालों का, जैसा कि मैं ज़्यादा नाम नहीं ले सकता क्योंकि इन्हें नाम लेने से इनको बहुत जलन होती है, तो ठीक है। तो इन ऑर्गेनाइजेशन वालों को क्या होता है कि अगर ये सुप्रीम किसी और को मान नहीं सकते, ठीक है, तो अपने भीतर रखें, नहीं वो बोलेंगे भी नहीं नहीं नहीं, तुम फालतू की बातें कर रहे हो, कोई शास्त्र का प्रमाण नहीं है। और अगर आप शास्त्र से प्रमाण दोगे तो भी वो विश्वास नहीं करते। तो ये होता है कुछ ऑर्गेनाइजेशन के जो यंग प्रीचर्स है और जो उन ऑर्गेनाइजेशन के एक बेसिक नेचर है वही डिपेंड करता है सुप्रीमेसी के साथ। मतलब पहला शायद उनका जो क्लास होता है, उनका जो पहला डिस्कशन होता है वो इसी बात में होता है कि सुप्रीम कौन है। तो होता क्या है कि बहुत सारे चैनल्स अब उनके ऊपर वीडियो बनाना शुरू करते हैं। अब क्या होता है कि कोई शिव जी के ऊपर बोलते हैं कि शिव जी सुप्रीम है। क्यों शिव जी सुप्रीम है? क्योंकि शास्त्र उन्हें इस बात को सपोर्ट करता है। और राम जी क्यों सुप्रीम है, ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनने लगते हैं और फिर कंट्रोवर्सी चलता है। ये सब तो आपको पता ही होगा। फिर कंट्रोवर्सी होता है, बहुत सारा कुछ होता है, चैनल डिलीट हो जाते हैं और फिर से शुरू होता है। इस्कॉन से तो इनका द्वेष चलता ही रहता है। लेकिन हुआ क्या है कि अपने पॉइंट को साबित करने के लिए कुछ चैनल्स और कुछ टेलीग्राम ग्रुप्स क्या करने लगे हैं कि विष्णु द्वेष करने लगे हैं या नारायण का अपमान करने लगे हैं। जो पूरे वैष्णविज्म है उनको ही अपमान करने लग गए हैं और जो पूर्व के आचार्य हैं उनको गाली देने लगे हैं, उनको अपमान करने लगे हैं। राधा रानी को पता नहीं क्यों, राधा रानी की क्या बिगाड़ा है इनका, तो राधा रानी का अपमान कर देंगे, वो कृष्ण को अपमान कर देंगे, नारायण का अपमान कर देंगे, जो भी इनके सामने आ रहा है उनको अपमान कर रहे हैं। अब आ जाइए, आपको पूरा मैंने कॉन्टेक्स्ट समझा दिया। और सो एक चैनल कह सकते हैं, एक टेलीग्राम ग्रुप कह सकते हैं, समथिंग सेना। तो हम समथिंग सेना को एक नाम देते हैं शिवद्रोही सेना। अब मैं इनको शिवद्रोही सेना क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि ये तो वैष्णविज्म को गाली दे रहे हैं या फिर वैष्णविज्म को बुरा भला कह रहे हैं, और मैं इनको शिवद्रोही क्यों बोल रहा हूँ ये भी बात आपको वीडियो में पता चलेगा कुछ देर बाद। तो पहले बात करते हैं, देखिए कुछ भी हो जाए हमारे भीतर जो ह्यूमैनिटी है एटलीस्ट हमें उसको त्यागना नहीं चाहिए। और एक मर्यादा होता है, एक लिमिटेशन होता है, एक कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म बोल के एक चीज़ होता है जिसको हमें फॉलो करना चाहिए। जब भी हम किसी को ऐसे लिख रहे हैं कि एक्सपोज कर रहे हैं, कि कुछ खुलासा कर रहे हैं, तो एक बेसिक मोरालिटी बोल के बड़ी एक चीज़ होता है, मोरालिटी जो हमें मेंटेन करना पड़ता है। लेकिन क्या है, इन जैसे लोगों को, पाखंडियों को ऐसा पता नहीं। तो ये क्या कर रहे हैं कि जो भी इस्कॉन से हैं, अब इस्कॉन में माताएं और बहनें भी है और हमारे जैसे लड़के भी हैं, लेकिन जो माताएं और बहनें हैं ये उनको भी नहीं छोड़ रहे हैं, ये उनको गाली दे रहे हैं, ये उनको अपशब्द कह रहे हैं। आप मुझे बताइए, क्या as a Hindu, as a सनातनी, जब हम कह रहे हैं जय सनातन, सनातन धर्म को बचाना है, ये है वो है, शास्त्र को पढ़ना चाहिए, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, और दूसरी ओर ऐसे क्वालिटीज़ हम बिल्ड कर रहे हैं अपने भीतर कि मुझे उस व्यक्ति को, वो व्यक्ति पसंद नहीं है तो उसको मैं कुछ भी बोल दूँ, मैं उसको गाली दे दूँ, और वो अगर माताएं और बहनें हैं तो उनको भी ना छोड़ूँ, उनको भी गाली दे दूँ, उनको भी कुछ भी कह दूँ। क्या ये as a Hindu, as a सनातनी आप एक्सेप्ट करते हैं, ऐसा आप सोचते हैं या नहीं? अब इनके जो भी क्लैरिफिकेशंस है, जो भी इनका पॉइंट ऑफ व्यू है, उनको एक एक करके खंडन करते हैं। तो पहला इनका पॉइंट ये है, मैंने पूरा बहुत सारे पॉइंट इनको देखा, मैंने ऑब्जर्व किया, बहुत दिनों से इनको ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो कुछ पॉइंट्स मैंने देखा इन्हें ये कहते हैं, तो उनको मैं खंडन करने का प्रयास कर रहा हूँ। तो ये कहते हैं कि वो Vishnu को द्वेष कर रहे हैं, Vishnu को demigod कह रहे हैं, राधा रानी को उल्टा सीधा कह रहे हैं, वैष्णव समाज के जो भी पूर्व के आचार्य रहे हैं उनको गाली दे रहे हैं, अभी के जो महान संत हैं उनको गाली दे रहे हैं। और वो ये क्यों कर रहे हैं? वो बताते हैं वो सिर्फ इस्कॉन को टारगेट कर रहे हैं। तो क्या ये सब कुछ इस्कॉन को टारगेट करके आप रामानुजाचार्य माधवाचार्य को भी गाली देंगे? आप इस्कॉन को टारगेट करने के लिए श्री प्रेमानंद जी महाराज को भी टारगेट करेंगे? ये कहाँ का लॉजिक है मुझे पता नहीं। इस्कॉन से तो इनका कोई कनेक्शन ही नहीं है। इस्कॉन तो अभी आया है, ये तो कब से है मुझे पता नहीं इस पर क्या कनेक्शन है। लेकिन इन्हें ये कहते हैं कि इस्कॉन ने ये स्टार्ट किया है, इस्कॉन को हम टारगेट कर रहे हैं और जो सच्चे वैष्णव है ये इनसे दूर रहे। सच्चे वैष्णव के लिए नहीं है, सच्चे वैष्णव बहुत अच्छे हैं, सच्चे वैष्णव ठीक है, कोई बात नहीं, हम इस्कॉन को टारगेट कर रहे हैं। ये बस इनका एक दिखावा है। मैं आपको सीधा सीधा बोल रहा हूँ, ये इनका दिखावा है। आपको मैं स्क्रीनशॉट और ये सब कुछ आपको दे रहा हूँ स्क्रीन पे, और पीडीएफ में भी है सारे स्क्रीनशॉट, सारे प्रूफ्स, कि ये बस इनका एक नौटंकी है कि ये इस्कॉन को टारगेट कर रहे हैं और सच्चे वैष्णव को तो ये बहुत सम्मान करते हैं, खाक सम्मान करते हैं, कुछ सम्मान नहीं करते। ये अगर सच्चे वैष्णव को सम्मान ही करते तो पूर्व की बात छोड़िए, अभी जो महान संत है प्रेमानंद जी महाराज, इन्होंने इनका क्या बिगाड़ा है मुझे पता नहीं चला। ये उनको भी गाली दे रहे हैं, ये उनको भी पाखंड बोल रहे हैं। सो ये क्यों है? क्या वो इस्कॉन से है? क्या उन्होंने इस्कॉन को सपोर्ट किया या इस्कॉन के खिलाफ जब आपने वीडियो बनाया उन्होंने कुछ आपको कहा? अब एक और चीज़, इन्हें लगता है कि demigod demigod चिल्ला देने से या ऐसे जो हरकतें ये कर रहे हैं अपने चैनल्स पे, अपने टेलीग्राम ग्रुप्स में, इन्हें लगता है कि इन सब चीज़ों से इस्कॉन को कोई फ़र्क पड़ेगा, इस्कॉन डर जाएगा, इस्कॉन भी इनके तरह इमेच्योर है तो फिर वो भी टिट फॉर टैट करेंगे और फिर वो भी उससे भी ज़्यादा टिट फॉर टैट करेंगे और ऐसे चलता रहेगा। इस्कॉन भी बहुत ज़्यादा मतलब हिल जाएगा उनके ऐसे वीडियो से। मैं बता रहा हूँ, इस्कॉन बस हंसेगा हंसेगा और कुछ नहीं। और उनको अगर कोई पूछने भी जाएगा कि देखिए ऐसा है ऐसा नहीं है, फिर वो कहेंगे जिनके वीडियोस को लेकर आप प्रूफ यूज़ कर रहे हो वो तो Vishnu द्वेषी है, हम उनके बात सुने क्यों? सोच लीजिए आपका एक वीडियो है जहाँ पर आप शिवा is supreme also ये बात आप सिद्ध कर रहे हो। मैंने आपका वीडियो लिया और मैं एक इस्कॉन के प्रभु जी के पास गया, मैंने उनको दिखाया, देखिए मैंने इस वीडियो में देखा है, मैंने शास्त्र से भी चेक किया है कि ये सारी चीज़ें शास्त्र में उपलब्ध है, तो शिव जी भी सुप्रीम है, आप कैसे कह सकते नहीं है। तो ये डिस्कशन अगर आप नहीं मानते तो ठीक है, आप अपना मानिए, लेकिन हमें क्यों प्रेशराइज करें, ऐसा भी हम कह सकते हैं। लेकिन वो तो ऐसा मानेंगे नहीं ना, वो कह देंगे कि देखो तुम जिसका वीडियो देखकर ये सब लाए हो उनसे तो बेसिक स्पिरिचुअलिटी मोरालिटी नहीं पता, अगर वही नहीं पता तो वो शास्त्र कैसे समझेगा? और वो तो हर वीडियो में गाली देता है, Vishnu द्वेष करता है, तो वो Vishnu को कैसे सुप्रीम बताएगा, वो शिव जी को ही सुप्रीम बताएगा। तो इस वजह से इसका वीडियो वैलिड ही नहीं है। ऐसे करके इस्कॉन बस हंसेंगे और छोड़ देंगे। इस्कॉन इस्कॉन कर रहे हैं, लेकिन ये एक्चुअली वैष्णविज्म को ही बुरा भला कह रहे हैं, ये वैष्णव से ही जलते हैं। और वो ये क्यों है, देखिए क्या लिखते हैं कि नास्तिक is better than Vaishnavism. बताइए, वैष्णव से नास्तिक अच्छे हो गए, मुझे ये लॉजिक पता नहीं चला। नास्तिक तो मिथ्या वस्तु में काम करके बैठे रहते हैं और वैष्णव तो सत्य भगवान श्री नारायण के प्रति जाते हैं। तो मुझे पता नहीं चला कि कैसे ये इन्होंने बेटर कह दिया। नेक्स्ट आते हैं कि इन्होंने पूर्वाचार्य जो भी है, मतलब रामानुचार्य जी और माधवाचार्य जी, ऐसे जो भी संत है, इवन चैतन्य महाप्रभु, नित्यानंद प्रभु और जितने भी वैष्णव आचार्य हैं, ये उनको गाली देते हैं। मुझे पता नहीं क्यों, इन्हें क्या द्वेष है, उन्होंने क्या इनका बिगाड़ा है, कुछ नहीं बिगाड़ा, ना ही उन्होंने कभी शिव जी को कुछ बोला है, लेकिन नहीं, इन्हें तो कुछ ना कुछ इनको बोलना ही है। मतलब एक सिंपल एक रिस्पेक्ट तक नहीं है। ठीक है, आप उनका फिलोसॉफी फॉलो मत कीजिए, उनका ईस्ट भी आपको फॉलो नहीं कीजिए, बट ऐसा तो नहीं है कि आप उनको डायरेक्ट गाली दे रहे हो, कुछ भी लिख रहे हो, नाम को चेंज करके कुछ और ही गाली वाला शब्द यूज़ करके कुछ एक खिचड़ी बनाकर आप सबको सुना रहे हो, बोल रहे हो। और उससे क्या हो रहा है, जो भी 14, 15, 16 साल के जो इनके बच्चे देख रहे हैं, जो अभी अभी शास्त्र के प्रति आए हैं, सनातन धर्म के बारे में जान रहे हैं, उन्हें लग रहा है वाह ये तो बहुत बड़ा कूल है, ये तो सभी को डिबेट में हरा देते हैं, हम भी डिबेट में इनके साथ मिल जाएंगे तो हमें भी डिबेट से हमें भी कोई डिबेट में हरा नहीं पाएगा और हम बहुत बड़े हीरो बन जाएंगे, बहुत बड़े कूल बन जाएंगे। क्योंकि ये जो हमारे जो हम जैसे जो है, मतलब यंग जनरेशन जो कहते हैं, तो हमारे बीच में तो ये तो कॉमन है ना कि बस कूल बनना है, बहुत सभी को हराना है, फिर एक मतलब सेंस ग्रेटिफिकेशन भी होता है कि हाँ हम बहुत बड़ा हीरो है, बहुत बड़े कूल है। नेक्स्ट, ये काइंड ऑफ आर्य समाजी की तरह भी है। अब आर्य समाजी मैं एकदम से किसी पर इल्ज़ाम नहीं दे रहा हूँ, लेकिन हाँ ये जो राधा रानी के प्रति जो द्वेष फैलाते हैं वैसे है, क्योंकि ये पता नहीं अब राधा रानी ने इनका क्या बिगाड़ा है, मतलब इनका कोई कारण नहीं है। ये चाहे आप उन्हें आप उनका कुछ बिगाड़ो ना बिगाड़ो, ये भड़क जाएंगे। मतलब आप इस वीडियो को वो पूरा नहीं देखेंगे, वो कमेंट कर देंगे, कुछ भी कम्युनिटी पोस्ट लगा देंगे या फिर वीडियो बनाना शुरू कर देंगे, या कुछ नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि शायद उनके पास बोलने का कुछ है नहीं। नेक्स्ट आते हैं रामचरितमानस पे। तो मैंने रामचरितमानस खोला है, तो एक तीर से दो निशाना लगाते हैं, जैसे कि कंट्रोवर्सी होता है रामचरितमानस को लेकर, बहुत सारे कंट्रोवर्सी भी हुए हैं। सो एक तीर से दो निशाना, जैसे रामचरितमानस में उत्तरकांड के जो जब काकभूषणी जी का प्रकरण आता है, वहाँ पर जो अधम जाति में विद्या पाई जो चौपाई है, वहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि गुरु जी ने शिव जी को हरि का सेवक कहा। ये सुनकर हे पक्षीराज मेरा हृदय जल उठा, नीच जाति का मैं विद्या पाकर ऐसा हो गया जैसे दूध पिलाने से सांप। तो ये देखिए शास्त्र कैसे 100% सत्य है। यहाँ पर काकभूषणी जी किसी को ये नहीं कह रहे हैं कि अधम जाति जो है जातिवाद है, यहाँ पर ऐसा तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ये ऐसा कह रहे हैं कि जो मैं अधम हूँ और मैं विद्या पाकर ऐसा हो गया कि जैसे विष दे, मतलब जैसे दूध पिलाने से सांप। तो देखिए इनके ऊपर भी कैसे लागू होता है कि ये भी शास्त्र, बहुत सारे शास्त्र इन्होंने पढ़े हैं, मैंने तो कुछ भी नहीं पढ़ा, मैंने गीता ही ठीक से नहीं पढ़ा है, लेकिन इन्होंने बहुत सारे शास्त्र पढ़े हैं। इन्होंने शिव पुराण पढ़ा है, इन्होंने लिंग पुराण पढ़ा है, इन्होंने उपनिषद पढ़े हैं, इन्होंने वेद पढ़े हैं, इन्होंने बहुत सारा कुछ पढ़ा है, इन्होंने बहुत सारी गीता भी पढ़ ली है, इन्होंने वेदांत सूत्र भी पढ़ लिए हैं। लेकिन क्या हुआ, ये विद्या उनके कुछ भी काम का नहीं आया। एक और भी श्लोक है, मुझे अभी याद तो नहीं आ रहा, लेकिन एक ऐसा आपको सुनने को शायद मिल सकता है कि जो विद्या है वो हमें विनय बनाता है। विद्या जब हमारे भीतर आएगा या हम सुनेंगे, उसको श्रवण करेंगे, तो हमें वो विद्या विनय बनाता है। लेकिन इनके पास अध्यात्म का विद्या होने के बावजूद ये क्या कर रहे हैं, आप ही सोचिए। तो इनके पास विद्या नहीं है और विद्या जाकर वो ऐसे ही हो गए हैं। देखिए, एक और चीज़ मैंने जैसे वीडियो में शुरू में कहा कि इन्हें मैं शिवद्रोही सेना कहूँगा। इसके विषय में मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ये भी रामचरितमानस में ही है। जब काकभूषण जी ने ऐसा कहा कि शिव जी तो हरि के सेवक है, तो उनका हृदय जल उठा, वो गुरु का अपमान करे। मैं छोटा करके बता देता हूँ, आप चाहे तो रामचरितमानस में जाकर पढ़ सकते हैं। तो क्या होता है कि वो गुरु का अपमान करते थे और गुरु का अपमान फिर शिव जी सहन नहीं कर पाते, वो आ जाते हैं और काकभूषण जी को वो खुद श्राप दे देते हैं। तो काकभूषण जी शिव जी के भक्त थे और फिर शिव जी ने उन्हें श्राप दे दी। क्यों दिया? क्योंकि उन्होंने गुरु का अपमान किया, हरि से द्वेष किया और इस वजह से उन्हें श्राप भी मिल गया। अब ये विष्णु को गुरु माने, विष्णु को demigod माने या कुछ भी माने, उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये द्वेष करते हैं, ये प्योर द्वेष करते हैं। और द्वेष करने से क्या होता है कि शिव जी खुद इनको श्राप दे देंगे। और एक और बात, शिवद्रोही क्यों कह रहा हूँ कि देखिए, हम तो ऐसा मानते हैं कि भगवान शिव, भगवान महादेव तो <clears throat> वैष्णव नाम यथा शंभु है, वैष्णवों में सबसे बड़े हैं, सर्वश्रेष्ठ है। तो अब ये क्या कर रहे हैं कि वैष्णविज्म को तो ये कुछ भी बना रहे हैं, बहुत सारे अपशब्द का भी प्रयोग करते हैं, वैष्णव वर्ड के साथ भी बहुत सारे अपशब्द का प्रयोग करते हैं ये। तो क्या कर रहे हैं कि ये इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो ये महादेव का ही अपमान हो रहा है। तो इसलिए क्योंकि सर्वश्रेष्ठ वैष्णव महादेव है और यहाँ महादेव का अपमान हो रहा है, तो ये शिवद्रोह है। तो इस वजह से इनका नाम है श्री शिवद्रोह सेना। सो इनसे दूर रहना ही उचित है। ये वीडियो क्यों है? ये वीडियो ऐसा है कि आपको परिचय दिलाने के लिए, आप जैसे इनको आइडेंटिफाई कर सको। आप <clears throat> बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सोच रहे हैं कि ये शायद कर रहे हैं इस्कॉन की वजह से, शायद ये कर रहे हैं रिवेंज लेने की वजह से, या फिर जो इनिशियल स्टेजेस में है, जो अभी अभी 15-16 साल के हैं, वो सनातन धर्म के बारे में जान रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि नहीं नहीं ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ये एक्चुअली इन्हें शिव जी का अपमान इन्हें सहन नहीं होता, इस वजह से कर रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है, इनके पास कोई साधना का कोई बल नहीं है, ये बस अपने द्वेष से ये सब कर रहे हैं। शिव जी भी ऐसा नहीं चाहते ऑफकोर्स।
प्रेमानंद की वास्तविकता जो है वो तो हमें दिख गई है कुछ वीडियो से। प्रेमानंद की वास्तविकता जो है वो कितना बड़ा शिवद्वेषी है वो दिख गई। अरे वैष्णव कभी स्मार्त नहीं हो सकता।
वैष्णव कभी स्मार्त नहीं हो सकता। कुछ गलत कहा मैंने धर्मिक भाई?
नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट है कि ये इन्होंने प्रेमानंद जी महाराज का भी अपमान किया। अब प्रेमानंद जी महाराज ने इनके साथ क्या किया मुझे पता नहीं, लेकिन ये कह रहे हैं कि कुछ वीडियो में प्रेमानंद जी महाराज के कुछ वाक्य से उनको लगा कि प्रेमानंद जी महाराज शिव जी का अपमान कर रहे हैं। बहुत बड़ी ये शिव भक्त है ना, कुछ शिव भक्त ये नहीं है वैसे तो, लेकिन ये इनको लगता है प्रेमानंद जी महाराज ने अपमान किया है। सो मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियो देखे हैं प्रेमानंद जी महाराज के, जहाँ पर उन्होंने ऐसा कहा है कि उनसे पूछा जा रहा है कि भगवान कृष्ण और भगवान शिव में क्या अंतर है, तब वो कह रहे हैं कि जैसे हमारे दो नेत्र हैं उनमें क्या डिफरेंस होता है, डिस्टिंग्विश आप क्या कर सकते हैं? नहीं, एक नेत्र इधर है एक नेत्र उधर है, कोई डिफरेंस नहीं है और देखने के लिए दोनों आवश्यक है। वैसे ही शिव और श्री कृष्ण में कोई भी डिफरेंस नहीं है, ऐसा भी मैंने बहुत जगह सुना है और उन्होंने बहुत बार ऐसा कहा भी है। मुझे पता नहीं इनको कौन सा वीडियो मिल गया ऐसा। अब क्या हो रहा है कि शायद ऐसा कुछ वीडियो में उन्होंने भाव से ऐसा कह दिया, जैसा रामचरितमानस में भी लिखा है कि भगवान शिव हरि के सेवक है, ये भाव में लिखा गया है और वो भी भाव में ही शायद बोले होंगे, लेकिन इनको तो शायद समझ नहीं आया। क्या कर सकते हैं अब इस विषय में। अब इनको अगर ये जाकर दिखाओगे तो वो इतना भी नीचे गिर जाएंगे, इतना नीचे गिर जाएंगे, शायद इसको भी बोल दे कि नहीं नहीं रामचरितमानस को भी जला दो। ये इतना भी गिर सकते हैं, कोई भी कुछ भी कर सकते हैं ये। और मुझे ऐसा पता भी चला, मैं स्क्रीनशॉट ऐड नहीं करूँगा इस चीज़ का, लेकिन मुझे ऐसा पता चला है कि एक व्यक्ति है इनके ग्रुप में, इनके एसोसिएशन में, जो जिनसे पूछा गया कि रामचरितमानस को जला देंगे आपका क्या वक्तव्य है, तो उन्होंने ये कहा कि हाँ हाँ जला दो, उससे कोई इशू नहीं है, जला दो, ऐसा भी कहा है। बस मैं स्क्रीनशॉट नहीं ऐड कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही एक एजम्पशन है, मेरे पास पूरा एकदम पक्का वाला प्रमाण नहीं है, लेकिन अगर होता तो मैं ऐड कर देता। नेक्स्ट, मैंने सुना कि ये जो पाखंडी जो चैनल्स है ये क्या कर रहे हैं कि ये ब्रह्म वैवर्त पुराण खोलकर कुछ करने वाले हैं। तो देखिए, मैंने ब्रह्म वैवर्त पुराण नहीं पढ़ा है और मैं जानता भी नहीं। मैं जिस समय ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक इन्होंने ऐसा कोई वीडियो नहीं निकाला है। अगर इसके बाद निकालते हैं या नहीं निकालते ये उनका मर्जी है, लेकिन क्या कर रहे हैं ये कुछ गलत चीज़ें दिखाएंगे या फिर गलत चीज़ें तो नहीं दिखाएंगे, गलत तरीके से आपको पोर्ट्रे करेंगे। ये सनातन धर्म को तोड़ने वाला ही चीज़ है। ये जो चीज़ें दिखाने वाले ही, ये एक्चुअली जो एंटी हिंदू सैम स्टैलोन है और जैसे बहुत सारे चैनल्स हैं ये कर चुके हैं, तो इससे कोई फ़र्क वैसे नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि ये मूर्ख है। मूर्ख से तर्क करने में कोई मतलब जाना ही नहीं चाहिए। आपको मैंने रामचरितमानस के दो चौपाइयों से ये बता दिया, पहले तो इनसे दूर रहना चाहिए और सेकेंडली ये आपके कोई भी विद्या नीति शास्त्र ये नहीं मानेंगे। ये नीति शास्त्र वैसा ही है जैसा आप दूध पिला रहे हो एक सांप को। ये लिमिट को इतना क्रॉस कर चुके हैं, लिमिट को इतना क्रॉस कर चुके हैं कि इन्होंने वेद व्यास जी को भी गाली दे दिया। वेद व्यास जी के प्रति भी इनका कोई मतलब सम्मान नहीं है, जिन्होंने सारे शास्त्रों को संकलन किया उनके प्रति भी इनका कोई एक्चुअली कैसे होगा।
कैसे होगा? इनके जो अभी फॉलोअर्स, इनको मैं बताना चाहता हूँ। देखिए, आप शायद सोच रहे हैं कि हमारे भैया बहुत ज़्यादा हीरो है, उनके साथ डिबेट में कोई जीतता नहीं, वो डिबेट में जीत जाते हैं, वो अपने महादेव का सुप्रीमेसी सिद्ध कर देते हैं, बहुत बड़ी कूल है। तो ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, हम भी भगवान को सुप्रीम मानते हैं, भगवान शिव को सुप्रीम मानते हैं। तो मुझे देखिए, हमारे जो एक्चुअल वैष्णव हैं उनको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होता। जैसे हम प्रेमानंद जी महाराज का एग्जाम्पल दे रहे हैं तो उनको भी कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, लेकिन पता नहीं इनको कैसे कुछ भी मिल जाता है तो ये भड़कने लगते हैं। एक्चुअली इनका भड़कने का कोई इशू नहीं है। जब ये गुस्से में आते हैं तो बुद्धि भ्रष्ट हो जाता है, और बुद्धि भ्रष्ट होने के कारण ये क्या करते हैं कि कुछ भी बनाते रहते हैं। देखिए, इनका पूरा इशू ना सुप्रीमेसी पर टिका हुआ है। जैसे कि मैंने आपको एकदम पहले कहा कि जो एक ऑर्गेनाइजेशन है वो भी सुप्रीमेसी पे टिका हुआ है, वैसे ये भी सुप्रीमेसी पे टिका हुआ है। कुछ भी हो जाए ये सुप्रीम सुप्रीम और सुप्रीम ऐसा ही करते रहेंगे। इससे हमें कोई दिक्कत तो नहीं है, लेकिन ये बस अपमान पे अपमान, द्वेष करते रहते हैं। देखिए, सुप्रीमेसी जो चीज़ है वो गलत नहीं है, आपको समझना पड़ेगा। सुप्रीमेसी चीज़ कभी भी गलत नहीं हो सकता, क्योंकि हर एक पुराण में वेदव्यास जी ने सुप्रीम कहा है, ये तो फैक्ट है। शिव पुराण में भगवान शिव को कहा है, तो विष्णु पुराण में भगवान विष्णु को। तो इससे कोई कॉन्ट्रडिक्शन है ही नहीं, इससे कोई भी कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है कि सुप्रीमेसी कहा तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा। कोई भी किसी को सुप्रीम कह सकता है। अगर कोई भगवान श्री कृष्ण को सुप्रीम कह रहा है तो बहुत बढ़िया, लेकिन जब वो ऐसा भी कह रहा है, एटलीस्ट हम ये भी मान सकते हैं कि जब हम ऐसा कह रहे हैं कि भगवान श्री कृष्ण सुप्रीम है या भगवान शिव सुप्रीम है और बाकी सब उनके अंश है, उनके अंश से आए हैं, तो ये भी गलत नहीं है। नहीं तो जो श्लोक है वो भी गलत हो जाएंगे, क्योंकि ऐसा श्लोक हमें मिलते हैं हर पुराण में है, तो ये गलत नहीं है। लेकिन इसका प्रेजेंट करने का तरीका बहुत ही गलत हो सकता है। बात करने का तरीका होता है ना, वैसे हर समय तो एग्जाम्पल नहीं आता, लेकिन आप समझते हो कि एक बात करने का तरीका होता है, सब कुछ करने का तरीका होता है। तो वहाँ पर मैं ऐसा भी कह सकता हूँ, किसी को बुरा भला कह सकता हूँ राग और द्वेष से, तो फिर वो राग और द्वेष ही होगा। लेकिन किसी को शासन करने के लिए अगर कोई पेरेंट्स अपने बच्चे को डांट रहा है, अगर वो कुछ बैड हैबिट्स में लगा हुआ है तो उसको डांट रहा है, तो यहाँ पर कुछ गलत नहीं है। तो यहाँ पर वो अच्छा हो जाता है और वहाँ पर वो बुरा हो जाता है अगर किसी व्यक्ति के लिए आप ऐसे ही कर रहे हो। तो वैसा ही है कि ये जैसे सुप्रीमेसी करते हैं, ये जैसे सुप्रीमेसी को पोर्ट्रे कर रहे हैं, ये उनका हरि द्वेष दिखाता है। भगवान विष्णु के प्रति, भगवान कृष्ण के प्रति, राधा रानी के प्रति, वैष्णव समाज के प्रति इनका जो द्वेष है ये नज़र आता है। इससे कोई भाव में जैसे वेदव्यास जी ने या महान संतों ने जैसे सुप्रीमेसी का प्रतिपादन किया है वैसे नहीं है। तो इसी बात को रखते हुए आज के इस वीडियो को मैं समाप्त करना चाहूँगा। आपका ओपिनियन ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, कि ये कैसे स्टॉप हो सकता है, और हम भगवान नारायण से प्रे करते हैं कि ये सब कुछ ख़त्म हो जाए। जय श्रीमान नारायण।
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare।